आप मेरे साथ हैं सुनीता's किचन में और आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें। आज हम मार्केट स्टाइल का कृसपी डोसा और dosa batter की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रहे हैं। इसके लिए मैंने सवा कप उकड़ा चावल पार बॉयल राइस लिया है। ये मार्केट में इजीली मिल जाता है। इससे डोसे बहुत अच्छे बनते हैं। और वन फोर्थ कप मैंने नॉर्मल जो घर पे हम चावल यूज़ करते हैं raw rice, वो यूज़ किए हैं। कुल डेढ़ कप मैंने चावल लिए हैं। इसे हम थोड़ा सा धो लेंगे और सोक करके रखेंगे। इसे हमें ओवरनाइट के लिए सोक करना है या छः से आठ घंटे आप इसे सोक कर सकते हैं पानी में। तो इसे हमने धो लिया है और इसे एक तरफ रखते हैं। इसके अलावा हम उड़द दाल लेंगे, उड़द की धुली दाल, ये मैंने हाफ कप ली है। इसे भी हम साफ़ पानी से धो लेंगे और इसमें हम एक टीस्पून के करीब मेथी दाना डाल देते हैं। साथ में हम दोनों को धोकर और सोक करेंगे। चावल और दाल को हमें अलग अलग सोक करना रहता है क्योंकि हम इसे अलग अलग पीसेंगे। तो ढककर हम रख देते हैं ओवरनाइट के लिए या छः से आठ घंटे के लिए दोनों को। पानी मैंने थोड़ा इसमें ज़्यादा डाला है ताकि प्रॉपरली ये अच्छे से फूल सकें। अब हम इन्हें ढककर रखते हैं छः से आठ घंटे के लिए। आठ घंटे के बाद मैंने इसे खोल लिया है। ये अच्छे से सोक हो चुके हैं। अब हम इन्हें पीस लेंगे। पहले मैं चावल को पीस लेती हूँ, पर ये वाला पानी हम यूज़ नहीं करेंगे, तो ये पानी मैंने फैला दिया है। और चावल को मैंने ड्राई ही ग्राइंडिंग जार में भर लिया है। इसे पीस लेते हैं बिना पानी के। पहले पानी हम बाद में थोड़ा थोड़ा डालेंगे। यहाँ पर थोड़ा सा पानी मैंने डाल दिया है। थोड़ा सा घुमाने के बाद इसे चेक कर लेंगे। ये प्रॉपरली नहीं हुए हैं तो थोड़ा पानी और ऐड करके थोड़ा सा इसे और छान करेंगे हम। अब चावल प्रॉपरली हमारे पिस चुके हैं। इसका फाइन पेस्ट रेडी है। इसी तरह का हमें पेस्ट चाहिए तो हम इसे निकाल लेंगे एक बड़े बाउल में। दाल को भी सेम तरह से हम पहले ड्राई घुमाएंगे थोड़ा सा। इसके बाद हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। वन फोर्थ कप पानी यहाँ पर मैंने ऐड किया है। इसका भी हमें फाइन पेस्ट रेडी करना है। चेक कर लेते हैं। It's done properly. ये हो चुके हैं। इन्हें भी हम चावल में मिला देंगे। अच्छे से हम इन्हें मिक्स कर लेंगे।
अब बैटर को हमें गर्म जगह पे रखना है फर्मेंट होने के लिए। खमीर उठाना है इसका, तो छः से आठ घंटे हम इसे छोड़ देंगे, या फिर गर्मियां हैं तो ये बहुत जल्दी फर्मेंट हो जाता है। चार पाँच घंटे के बाद इसे मैंने खोला है। आप देख सकते हैं बैटर हमारा कितना फ्लफ़ी, बहुत ही बढ़िया रेडी हुआ है। इस तरह से खमीर उठाना इसमें बहुत ज़रूरी है अगर आप क्रिस्पी डोसे मार्केट जैसे बनाना चाहते हैं तो। जितने डोसे आपको बनाने हैं उतना ही बैटर आप बाहर रखें, बाकी एयर टाइट कंटेनर में आप चार से पाँच दिन तक स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसे एक कंटेनर में रख दिया है और थोड़ा बैटर अभी मैं जो यूज़ करना है उसी में हम नमक मिलाएंगे। डोसे के पोर्शन का नमक डाल दिया है मैंने, शक्कर भी डाल दी है। शक्कर से ये बहुत क्रिस्पी बनते हैं और बहुत प्यारा गोल्डन ब्राउन कलर आता है। बहुत अच्छी तरह से हम इसे मिक्स करेंगे ताकि शुगर भी अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए। और पानी यहाँ पर हम ऐड करेंगे, एक कड़छी मैंने अभी पानी ऐड किया है। बहुत पतला बैटर हमें नहीं चाहिए। तवे को बहुत अच्छे से गर्म करेंगे और पानी का छींटा देके इसे पोंछ लेंगे। इसके बाद आप चाहें तो इसे बिल्कुल सिम कर दें या गैस बंद भी कर सकते हैं। दो करछी बैटर मैंने डाला है। तवे के हिसाब से आप बैटर इस पर डालें, छोटा या बड़ा तवा जैसा भी आपका है। पहले हम इसे बीच में से फैलाना शुरू करेंगे, इसके बाद धीरे धीरे हम बाहर आएंगे। अगर आप गैस बहुत लो रखेंगे तो डोसे बहुत अच्छे से फैलेंगे। ज़्यादा गर्म तवा नहीं होना चाहिए। इसे प्रॉपरली हम फैला देंगे बाहर की तरफ लाते हुए। मैं ज़्यादातर गैस को बंद करके डोसा फैलाती हूँ तो बहुत अच्छे डोसे फैलते हैं, या फिर आप बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे फैलाएं। थोड़ा सा घी, बटर या ऑयल जो भी आप लगाना चाहें इस पे लगा लें। अब नीचे की तरफ से डोसा सेकने लगा है। आप देख सकते हैं नीचे से ये गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो आप इसे फ्लिप कर सकते हैं या फिर ऐसे ही इस पर मसाला रख सकते हैं। ये मैंने सादा वाला डोसा बनाया है, पेपर डोसा। मैं आपको फ्लिप करके दिखाती हूँ ये कितना अच्छा डोसा हमारा बना है, क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन। आप देखिए, वाह, आप डोसे का टेक्सचर देखिए, आप कह नहीं सकते ये घर का बना डोसा है। इसी तरह से आप डोसे और रेडी कर सकते हैं। फिर से हम तवे पर थोड़ा सा पानी का छींटा देंगे और फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे। दो करछी बैटर फिर से मैं यहाँ पर डाल रही हूँ। पहले हम इसे थोड़ा बीच में फैलाएंगे, फिर धीरे धीरे करके बाहर आएंगे।
घर के बने डोसे बिल्कुल बहुत ही अच्छे बनते हैं और बैटर आप जितने भी डोसे बनाने चाहें बना सकते हैं। कई बार मार्केट में इजीली ये बैटर मिलता नहीं है या हर जगह ये नहीं मिलता है, तो आप घर पे इसे ट्राई करें। फैलाने के बाद गैस का फ्लेम लो करके हम थोड़ा सा ऑयल या बटर लगा लेंगे और इसे हम नीचे से अच्छे से पकने देंगे। पहले आलू का मसाला हम इस पर अच्छे से फैला देंगे। सांभर या आलू के मसाले की रेसिपी अगर आप देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। बहुत ही अच्छे डोसे बनते हैं अगर आप इस तरह से बैटर रेडी करेंगे तो आप इस रेसिपी को ज़रूर फॉलो करें और इस तरह से डोसे बनाकर देखें। बिल्कुल ही मार्केट जैसे क्रिस्पी डोसे रेडी हैं। आपको कैसी लगी है रेसिपी आप मुझे ज़रूर बताएं और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching and thank you for your precious support.